चलो करते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, प्रदर्शित परिपथ में एक सेक्शन में धारा यानी आई का मान क्या होगा। ठीक है, तो बताना क्या है इसमें, धारा का मान बताना यानी आई का मान बताना है। अब ये जो डायग्राम है यानी इस ब्रांच में अपने को धारा बतानी है कि इस ब्रांच में धारा कितनी प्रवाहित होगी। अब ये जो क्वेश्चन है ये केसीएल के नियम से है। ठीक है, एक होता है केसीएल का नियम और एक होता है केवीएल का नियम। ठीक है, तो केसीएल का नियम क्या होता है कि आने वाली धारा बराबर जाने वाली धारा। अब देखो सबसे पहले इसमें देखें कि इसमें कितने नोड है, तो इसमें दो नोड है, एक ये और दूसरा ये। ठीक है, तो इसमें कितने नोड है, दो नोड है। अब केसीएल का नियम क्या होता है कि नोड पर आने वाली धारा बराबर नोड पर जाने वाली धारा। ठीक है, तो सबसे पहले इसमें देखते हैं कि नोड पर आने वाली धारा कौन-कौन सी है। तो इधर से देखो आ रही है इस नोड पे दो एम्पियर, इधर से आ रही है एक एम्पियर, तो यहां पे लिखेंगे दो प्लस एक, ठीक है, बराबर जाने वाली धारा, यहां पे कितना है एक, ठीक है, बराबर जाने वाली धारा। तो जारी है अपने पास में, तो जारी है अपने पास में एक पॉइंट तीन एम्पियर प्लस बताना क्या है अपने को, आई का मान बताना है। तो आई का मान क्या होगा, तो आई बराबर कितना होगा, ये हो जाएगा अपने पास में एक पॉइंट सात एम्पियर। कितना हो जाएगा, एक पॉइंट सात एम्पियर। अब देखो इसको और सिंपली अपन करके देखते हैं। देखो इस नोड पे इधर से कितनी आ रही है, दो एम्पियर, इधर से कितनी आ रही है, एक एम्पियर। तो दो इधर से आ रही है, एक इधर से आ रही है, तो इस ब्रांच में कितनी जाएगी, तो इस ब्रांच में जाएगी अपने पास में तीन एम्पियर। ठीक है, अब इस नोड पे इधर से कितनी आई, तीन एम्पियर। ठीक है, उसके बाद में तीन एम्पियर में से इधर कितनी गई, तो एक पॉइंट तीन गई। तो इसमें इस वाली ब्रांच में जो धारा प्रवाहित होगी वो कितनी होगी, तो इसमें जो धारा प्रवाहित होगी वो एक पॉइंट सात एम्पियर धारा प्रवाहित होगी। ठीक है, तो आंसर कितना आएगा, एक पॉइंट सात एम्पियर। तो कौन सा ऑप्शन होएगा, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। तो करो इसको नोट, फिर करते हैं अगला क्वेश्चन।
चलो करते हैं अगला क्वेश्चन। दो प्रतिरोध आर वन और are to, are one और are to श्रेणी क्रम में जुड़े हैं। कौन से क्रम में? श्रेणी क्रम में यानी सीरीज क्रम में जुड़े हैं। आर वन बराबर 528 और प्लस माइनस कितना ओम है? 5 ओम है। और are to बराबर 325 और प्लस माइनस कितना ओम है? 3 ओम। तो कुल प्रतिरोध क्या होगा, यानी आर टी का मान क्या होगा? अब यहां पे देखो कौन सा क्रम है, श्रेणी क्रम। अब श्रेणी क्रम का सूत्र क्या होता है, तो इसका सूत्र होता है आर टी बराबर R one plus R two, ठीक है, यही होगा। अब श्रेणी क्रम में क्या होता है कि जो प्रतिरोधों का मान होता है वो क्या होता है, जुड़ता है। अब यहां पे आर टी बराबर आर वन का मान कितना है, आर टी बराबर, देखो आर वन का मान कितना है, तो आर वन का मान यहां पे देखो 528, तो यहां लिखेंगे 528 और प्लस माइनस कितना, 5 ओम, ठीक है। उसके बाद में साइन किसका लगाएंगे, प्लस का। Are to का मान कितना है, तो are to का मान यहां देखो 325 और प्लस माइनस, तो यहां लिखेंगे 325 और प्लस माइनस, प्लस माइनस हो जाएगा ये 3 ओम, ठीक है। तो आर टी बराबर कितना आएगा, तो ये हो जाएगा अपने पास में, तो ये हो जाएगा आठ सौ तिरपन प्लस माइनस आठ ओम, ठीक है। तो आठ सौ तिरपन प्लस माइनस आठ ओम, ठीक है। तो कौन से ऑप्शन में है, तो डी ऑप्शन में ये है, इसीलिए हमारा कौन सा आंसर सही हो जाएगा, डी सही हो जाएगा। तो करो नोट, फिर करते हैं अगला क्वेश्चन। चलो अगला क्वेश्चन है, एक जीरो पॉइंट जीरो चार फेरड संधारित्र के पार विभवांतर का मान 4 वोल्ट है, तो उसमें संग्रहित आवेश की मात्रा क्या होगी। अब इसमें देखो बताना क्या है अपने को, आवेश की मात्रा बताना है। अब देखो इसमें एक तो क्या दे रखा है सी, ठीक है, कितना दे रखा है, तो जीरो पॉइंट जीरो चार फेरड। उसके बाद में दूसरा इसमें दे रखा है वी, कितना दे रखा है, तो 4 वोल्ट दे रखा है। अब इसमें बताना क्या है अपने को, क्यू बताना है।
तो इसका सूत्र क्या होता है, तो इसका जो सूत्र होगा वो Q बराबर C into V होगा। अब देखो Q अपने को बताना है, तो Q बराबर C का मान कितना है, तो C का मान है इसमें जीरो पॉइंट जीरो चार, उसके बाद में गुणा V कितना है, तो V है इसमें चार, तो Q बराबर कितना आएगा, तो जीरो पॉइंट सोलह कुलाम, कितना आएगा, जीरो पॉइंट सोलह कुलाम अपना सही आंसर आ जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। तो करो नोट, फिर करते हैं अगला क्वेश्चन। चलो करते हैं अगला क्वेश्चन। नीचे चित्र में दिखाए गए परिपथ में एक ओम प्रतिरोधक, एक ओम प्रतिरोधक में प्रवाहित होने वाली धारा आई का मान क्या होगा। ठीक है, अब इस डायग्राम में बताना क्या है, इस प्रतिरोधक में अपने को बताना क्या है, आई बताना है कि इसमें धारा का मान क्या होगा। अब आई बताना है तो यहाँ पे लगाना पड़ेगा आई का फॉर्मूला। तो आई का फॉर्मूला क्या होता है, तो आई बराबर V बटा आर होता है। अब यहाँ पे V कितना है, तो यहाँ पे देखो V कितना है पाँच, तो यहाँ लिख देंगे पाँच, और R कितना है, तो R यहाँ देखो कितना है एक, तो बराबर में कितना आएगा, तो यहाँ पे आएगा पाँच एम्पियर। कितना आएगा, पाँच एम्पियर। ठीक है, तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। तो करो इसको नोट, फिर करते हैं अगला क्वेश्चन। चलो अगला क्वेश्चन देखो, भारत में बिजली की सप्लाई के लिए सप्लाई की आवृत्ति क्या है। ठीक है, यानी भारत में जो सप्लाई की जो फ्रीक्वेंसी होती है वो कितनी होती है, तो ये क्वेश्चन में हमें बताना है। अब देखो जो एसी सप्लाई होती है ना, एसी सप्लाई, एसी सप्लाई की जो आवृत्ति होती है वो होती है पचास हर्ट्ज होती है, और प्लस माइनस कितना परसेंट, तीन परसेंट। ठीक है, अगर डीसी, डीसी सप्लाई की बात करें आवृत्ति, तो डीसी की जो आवृत्ति होती है वो कितनी होती है, जीरो हर्ट्ज होती है, यानी शून्य हर्ट्ज होती है। उसके बाद में यहाँ पे है साठ हर्ट्ज। साठ हर्ट्ज जो होती है ये होती है यूएसए की, इसकी होती है यूएसए की होती है। तो क्वेश्चन में पूछा क्या है, भारत में बिजली की सप्लाई के लिए सप्लाई की आवृत्ति क्या होगी। ठीक है, तो ऐसी सप्लाई की जो फ्रीक्वेंसी होती है, जो आवृत्ति होती है, वो कितनी होती है, पचास हर्ट्ज होती है। और प्लस माइनस कितना परसेंट, प्लस माइनस तीन परसेंट। ठीक है, तो कौन सा ऑप्शन, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और अगर आपको पूछे डीसी सप्लाई के लिए कि डीसी की आवृत्ति कितनी होती है, तो डीसी की जो आवृत्ति होती है वो शून्य हर्ट्ज होती है, यानी जीरो हर्ट्ज होती है। और अगर आपको पूछे साठ हर्ट्ज किसकी होती है, तो यूएसए की होती है। करो नोट, फिर करते हैं अगला क्वेश्चन। चलो अगला क्वेश्चन है, 220 वोल्ट 50 हर्ट्ज का एक प्रेरकीय परिपथ यानी इंडक्टिव सर्किट 30 डिग्री पश्चगामी पर 11 एम्पीयर की धारा लेता है, तो परिपथ का प्रेरकीय प्रतिघात क्या होगा। ठीक है, अब प्रेरकीय प्रतिघात का मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब होता है इंडक्टिव रिएक्टेंस, इंडक्टिव रिएक्टेंस। ठीक है, और अगर शॉर्ट में अगर हम लिखे तो इसको एक्स एल। अब देखो यहाँ पे करना है, इसको सोल्व करना है। अब बताना क्या है अपने को, यहाँ पे बताना है एक्स एल बताना है, तो एक्स एल बराबर वी बटा आई होता है। अब बताना क्या है, एक्स एल बताना है। अब वी का मान कितना है, तो वी का मान यहाँ देखो 220, तो यहाँ पे 220 बटा आई कितना है, तो आई यहाँ पे देखो कितना है 11 एम्पियर। ठीक है, तो बराबर में कितना आएगा, तो यह आएगा अपने पास में दो और यहाँ पे जीरो ओम। ठीक है, तो कितना आएगा 20 ओम इसका करेक्ट आंसर आएगा। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, यानी सी ऑप्शन सही हो जाएगा। तो करो भाई इसको नोट, फिर करते हैं अगला क्वेश्चन करते हैं।
चलो करते हैं अगला क्वेश्चन। प्रत्यावर्ती वोल्टता कितना है, 200 साइन 314 टी दी गई है, इसका औसत मान क्या होगा। अब इसमें बताना क्या है, औसत मान बताना है, यानी I average बताना है। तो चलिए करते हैं इस क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, तो I average बराबर टू इंटू I am, ठीक है। अब I am या फिर वी एम बटा नीचे क्या आ जाएगा पाई। अब बताना क्या है, I average बताना है, बराबर दो I am का मान कितना है, तो I am का मान यहाँ देखो कितना है 200, तो गुणा यहाँ पे कितना लिखेंगे 200 बटा पाई का मान कितना होता है 3.14, तो बराबर में कितना लिखूंगा, तो 400 बटा 3.14। उसके बाद में अब बराबर में क्या लिखेंगे, तो वी एवरेज बराबर कितना, तो ये हो जाएगा यहाँ पे 127.4 वोल्ट, ठीक है, 127.4 वोल्ट। ये कौन से ऑप्शन में सही है, ए ऑप्शन में सही है, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। तो करो भाई नोट, फिर करते हैं इसके आगे। चलो अगला क्वेश्चन है, एक ज्यावक्रीय तरंग की समय अवधि मिली सेकंड में निर्धारित करें जब तरंग की आवृत्ति 60 हर्ट्ज है, ठीक है। अब इसमें देखो बताना क्या है, समय अवधि, ठीक है, यानी हमें क्या बताना है, आवर्तकाल बताना है। अब आवर्तकाल का फॉर्मूला क्या होता है, तो उसका जो फॉर्मूला होता है वो T बराबर वन अपॉन एफ होता है। अब देखो बताना क्या है, T बताना है, यानी आवर्तकाल बताना है। तो T बराबर वन अपॉन नीचे कितना 60, ठीक है, बराबर में कितना लिखूंगा, तो बराबर में हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो एक छः, फिर हो जाएगा ये हो जाएगा छः, फिर हो जाएगा सात, ठीक है। अब देखो अपने पास में संख्या क्या आई, तो जीरो पॉइंट जीरो एक छः छः सात। अब बताना किसमें है, मिली सेकंड में बताना है। अब मिली सेकंड में अगर इसको बदलेंगे तो यहाँ पे सोलह पॉइंट छः सात हो जाएगा, ठीक है। तो ये किसमें होगा, मिली सेकंड में। ठीक है, तो कौन सा ऑप्शन होएगा, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, करो नोट। चलो अगला क्वेश्चन देखो, ज्यावक्रीय तरंग की आवृत्ति हर्ट्ज में क्या होगी जब तरंग का आवर्तकाल 25 मिली सेकंड है। ठीक है, तो बताना क्या है अपने को, आवृत्ति बताना यानी फ्रीक्वेंसी बताना है। अब आवर्तकाल कितना दिया है इसमें, यानी टी कितना दिया है, तो टी दिया है इसमें 25 मिली सेकंड। तो 25 गुणा मिली का मतलब क्या होता है, 10 की पावर माइनस का 3। ठीक है, तो आवर्तकाल कितना, 25 गुणा 10 की पावर माइनस का 3 हो जाएगा। अब बताना क्या है इसमें, एफ बताना यानी फ्रीक्वेंसी बताना है, यानी आवृत्ति बताना है। अब एफ का सूत्र क्या होता है, तो एफ बराबर वन अपॉन टी, तो बराबर वन अपॉन टी कितना है, तो टी देखो यहाँ पे, तो यहाँ लिखेंगे 25 गुणा उसके बाद में 10 की पावर माइनस का 3। अब देखो ये जो 10 की पावर माइनस का 3 है, नीचे से ऊपर जाएगा तो किसका हो जाएगा, तो ये हो जाएगा प्लस का। तो यहाँ पे 10 की पावर 3 या फिर यहाँ कितना लिखेंगे 1000, और नीचे कितना लिखेंगे 25, तो बराबर में कितना, तो ये हो जाएगा 40। ठीक है, तो कितना हो जाएगा 40। तो F बराबर 40 हर्ट्ज। ठीक है, F बराबर 40 हर्ट्ज। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा ए ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, करो नोट, फिर करते हैं अगला क्वेश्चन। चलो अगला क्वेश्चन है, नीचे दर्शाए गए परिपथ में ज्यावक्रीय स्रोत की धारा क्या होगी। ठीक है, तो इसमें बताना क्या है, धारा का मान बताना यानी आई का मान बताना है। अब इसमें धारा ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है, तो आई बराबर under root I square R plus I square L. ठीक है, अब ज्ञात क्या करना है, आई ज्ञात करना है। अब आई ज्ञात करना है तो यहाँ पे I R square का मान कितना है, तो I R square का मान कितना है यहाँ पे देखो, तो यहाँ पे है 12 एम्पियर, तो यहाँ लिखेंगे 12 और यहाँ पे लिखेंगे इसका स्क्वायर। उसके बाद में आगे साइन है प्लस का, उसके बाद में I L square का मान कितना है, तो यहाँ पे देखो कितना है 16, तो यहाँ लिख देंगे 16 और यहाँ पे इसका स्क्वायर, ठीक है। तो आई बराबर अंडर रूट 12 का स्क्वायर कितना होता है, तो 144, ठीक है। 16 का स्क्वायर कितना होता है, तो 16 का होता है 256, ठीक है। तो बराबर में अंडर रूट कितना लिखेंगे, 400, अंडर रूट कितना लिखेंगे 400। तो आई बराबर कितना एम्पियर आएगा, 20 एम्पियर, ठीक है। तो 20 का स्क्वायर क्या होता है, 400 होता है, इसीलिए यहाँ पे कितना एम्पियर आएगा, 20 एम्पियर आएगा, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो करो नोट, फिर करते हैं इसके अगला क्वेश्चन।